सिवान जिले में दिन प्रतिदिन अपराधियों के हौसले बेखौफ होते जा रहे हैं। ताज़ा मामला आंदर थाना क्षेत्र के भरौली गांव का है, जहां पर केस उठाने की धमकी दे रहे अपराधियों ने बात नहीं मानने पर युवक को गोली मार दी है। भरौली मठिया गांव निवासी रिटायर होमगार्ड जवान के बेटे रितेश तिवारी को अपराधियों ने गोली मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया है। घटना के बारे में प्राप्त जानकारी के अनुसार रितेश तिवारी गांव में ही एक पुल पर बैठे हुए थे, तभी गांव के ही अभिमन्यु सिंह, धीरज सिंह बाइक पर सवार होकर वहां पहुंचते हैं और रितेश पर गोली चलाकर मौके से फरार हो गए। गोली की आवाज़ सुनकर मौके पर पहुंचे परिजनों ने रितेश को सदर अस्पताल लाया, जहां पर प्राथमिक उपचार के बाद उसे रेफर कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार रितेश को गोली उसके कमर में लगी है, जिसका इलाज सिवान में किसी निजी क्लिनिक में चल रहा है। बता दें कि रितेश को एक वर्ष पूर्व ही इन्हीं लोगों ने गोली मारकर घायल कर दिया था। इसी केस को वापस लेने के लिए अपराधी लगातार दबाव बना रहे थे। जब रितेश केस वापस लेने से इनकार किया तो अपराधियों ने उसकी हत्या करने की नीयत से उस पर गोली चला दी। बता दें कि रितेश की हालत अभी भी नाजुक बनी हुई है।